नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है ambrane wise glaze smartwatch जो हाल ही में लॉन्च हुई है फ्लिपकार्ट पे और आपको मिलती है टू ट्रिपल नाइन में। तो ये वॉच जो है एक कॉलिंग स्मार्ट वॉच है विद एमोलेड डिस्प्ले। तो स्पेक्स काफी बढ़िया है। तो अगर आपको ये वॉच टू ट्रिपल नाइन या उसके अंडर मिलती है तो आप इसे डेफिनेटली प्रीफर कर सकते हो। तो हम करने वाले हैं इसका फुल सेटअप। हम देखेंगे स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपको किस तरीके से इसका सेटअप करना है, कौन कौन से सेटिंग्स और फीचर्स आपको मिल जाते हैं इस वॉच में और इसके ऐप में। तो इस वॉच के जो मेन स्पेक्स है रेफरेंस के लिए आपको यहाँ पे शो कर रहा हूँ, स्क्रीन पे आप रीड कर सकते हो अगर रीड करना चाहो तो। तो जब आप Unboxing करोगे आपको मिलेंगी इतनी चीजें। यहाँ पे कुछ तीन कार्ड्स दिए गए हैं। जो पहला कार्ड है वो है यूजर मैनुअल को डाउनलोड करने के लिए। तो आपको इस कोड को स्कैन करना है, आप अपने फोन में यूजर मैनुअल को डाउनलोड कर सकते हो, रीड कर सकते हो। और यह है सपोर्ट कार्ड, मतलब कि अगर आपको अपनी वॉच के बारे में कोई भी क्वेश्चन है, डाउट है, तो आप डायरेक्टली पूछ सकते हो एम्ब्रेन टीम को। तो आपको इसे स्कैन करना है, एक फॉर्म ओपन होगा, आपको उस फॉर्म को फिलअप करके सबमिट करना है। तो फिर उसके बाद आपको कॉल आएगा टीम की तरफ से, तो जो भी आपका क्वेश्चन है या डाउट है उससे रिजोल्व किया जाएगा। और ये जो आखिरी कार्ड है ये है वारंटी पर्पस के लिए। तो सबसे पहले आपको इसे स्कैन करके अपनी वॉच की वारंटी को एक्टिवेट करना है। उसके बाद अगर आप कोई भी इशू फेस करते हो अपनी वॉच में तो आपको वारंटी को क्लेम करने के लिए यहाँ पे तीन मीडियम दिए गए हैं। आप ईमेल के जरिए, कॉन्टैक्ट नंबर के जरिए कॉल कर सकते हो। इसके अलावा व्हाट्सएप भी कर सकते हो अगर आप कोई भी इशू फेस करते हो अपनी वॉच में। इस स्मार्ट वॉच की वारंटी को एक्टिवेट करने के लिए आपको अपने फोन में क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। फिर यहाँ पे जो एड्रेस बार में लेंस है उस पर टैप करना है। सर्च विद your camera पे टैप कीजिए ऊपर में। फिर ये जो Q R code है इसे आपको स्कैन करना है।
Shutter button to search.
फिर शटर पे tap कीजिए
Shutter button to open website.
तो जो वेबसाइट होगी एम्ब्रेन की ओपन हो जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना नाम, मोबाइल नंबर, अपना ईमेल एड्रेस, इसके अलावा स्मार्ट वॉच का नाम आपको यहाँ पे सर्च करना है। जैसे कि ये है wise glaze, wise glaze black, tap कीजिए। परचेस डेट, आपने कौन सी तारीख को इसे परचेस किया था। फिर आपका जो इनवॉइस है, इस स्मार्ट वॉच का इनवॉइस आपको यहाँ पे अपलोड करना है और फिर आपको करना है सबमिट पे टैप। इसके बाद आपके वॉच की वारंटी एक्टिवेट हो जाएगी। ये है मैग्नेटिक चार्जिंग केबल, तो आपको इस तरीके से अटैच करके इसे चार्ज करना है। ये अटैच हो जाता है मैग्नेटिकली। और चार्जिंग करने के लिए आप पांच वोल्ट या दस वोल्ट का चार्जिंग अडाप्टर यूज कर सकते हो। जितना स्लो चार्जर आप यूज करोगे उतना बेहतर होता है स्मार्ट वॉच की Battery लाइफ के लिए लॉन्ग रन में। या आप अपने पीसी या लैपटॉप में जो यूएसबी पोर्ट होता है उससे भी चार्जिंग कर सकते हो। इसमें है टू एटी एम एच की Battery. इसे फुल चार्ज करने के लिए आपको लगेंगे दो से तीन घंटे, आपको मिलेगा सात दिन का Battery बैकअप। लेकिन अगर आप कॉलिंग का यूज करोगे और Always On Display का यूज करोगे तो आपको मिलेगा दो दिन का Battery बैकअप।
सिलिकॉन के स्ट्रैप्स है जो काफी अच्छी क्वालिटी के हैं, 22 mm के। आप इन्हें रिमूव या रिप्लेस भी कर सकते हो। तो इन्हें रिमूव करने के लिए आपको इस पिन को नीचे की ओर खींचना है, ऐसे बाहर करना है। इंसर्ट करने के लिए आपको नीचे के होल में पिन को अलाइन करना है, फिर ऊपर वाली पिन को नीचे खींचना है और होल में अलाइन करना है इस तरीके से। कॉलिंग पर्पस के लिए यहाँ पे है स्पीकर और ये है माइक। इस वॉच को फर्स्ट टाइम स्विच ऑन करने से पहले आपको इसे फुल चार्ज करना है ताकि आपको फर्स्ट टाइम से ही अच्छा Battery बैकअप मिले। तो मैंने इसे फुल चार्ज कर लिया है, तो मैं अब इसे करूंगा स्विच ऑन। तो उसके लिए आपको इस पावर बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है। जब आपको लोगो दिखाई देगा तब आपको अपनी उंगली रिलीज कर देनी है। तो जो स्मार्ट वॉच है स्विच ऑन हो चुकी है। अब हम करेंगे इसकी पेयरिंग अपने स्मार्टफोन के साथ। इस स्मार्ट वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको अपने फोन में प्ले स्टोर में जाकर इस ऐप को डाउनलोड करना, जिसका नाम है हाओ फिट। तो हाओ फिट इस ऐप को डाउनलोड कीजिए। फिर आपको इसे करना है ओपन और कीजिए एग्री पे टैप, टर्न ऑन कीजिए, ओके कीजिए, अलाउ कीजिए और वापस अलाउ कीजिए ताकि आपके फोन में ब्लूटूथ ऑन हो जाए। अगर आपका हाओ फिट ऐप में पहले से अकाउंट है तो आपको लॉगिन करना है। अगर आप फर्स्ट टाइम यूज कर रहे हो तो आपको करना है साइन अप। अपना ईमेल और कोई भी पासवर्ड एंटर करिए, फिर यहाँ पे टिक करना है और करना है साइन अप पे टैप। फिर आपको करना है स्वाइप डाउन, एग्रीड, फिर से कीजिए साइन अप। आप अपनी यहाँ पे कोई भी फोटो सेट कर सकते हो। एल्बम पे टैप कीजिए, ओके कीजिए, अलाउ कीजिए। इसके बाद जो फोटो आपको सेट करनी है उस पर टैप कीजिए और फिर आपको करना है टिक पे टैप। नेम एंटर कीजिए अपना, कोई भी मेल फीमेल चूज कीजिए, बर्थडे आपका जो भी होगा यहाँ पे आपको सेट करना है। फिर आपको करना है ओके पे टैप। वेट और हाइट, वेट आपका केजी में, इसके अलावा हाइट आपकी सेंटीमीटर में यहाँ पे सेट कीजिए। फिर आपको करना है ओके पे टैप और कीजिए सेव पे टैप। फिर आपको करना है I know पे टैप। सर्चिंग फॉर डिवाइसेस, आपको इस पे टैप करना है। आपकी जो स्मार्ट वॉच है स्विच ऑन होनी चाहिए और यहाँ पे आपको मिलेगा ऐसा लिखा हुआ वाइस ग्लेज आईडी, ऐसा लिखा हुआ, आपको उस पर टैप करना है। फिर आपको करना है कंटिन्यू पे टैप, पेयर कीजिए, अलाउ कीजिए, डन कीजिए। हमने पेयर इसीलिए किया ताकि आप अपनी वॉच में कॉलिंग के फीचर को भी यूज कर सको। तो अब कोई भी कॉल आएगा तो आप अपनी वॉच में भी उसे रिसीव कर पाओगे। अब बैकग्राउंड में ये ऐप जो है ठीक से रन करे उसके लिए आपको दो सेटिंग्स करनी है आपके फोन में। सबसे पहले तो आपको सेटिंग्स अब डन इस पर टैप कीजिए, एस कीजिए। इसके बाद आपको टर्न ऑन पे टैप करना है।
अलाउ कीजिए, how fit on कीजिए, अलाउ कीजिए, बैक जाइए, अलाउ कीजिए सभी परमिशन को ताकि कॉल मैसेज आप रिसीव कर सको अपनी स्मार्ट वॉच में। तो यहाँ पे कई सारे ऐप्स के नाम दिए गए हैं। आपको जिन किसी ऐप्स की नोटिफिकेशन अपनी स्मार्ट वॉच में रिसीव करनी है आपको उन ऐप्स को ऑन करना है। हालांकि जिन ऐप्स को आप यूज नहीं करते आपको उन्हें ऑफ करना है। तो जो आपके लिए यूजफुल है, जो जरूरी है, आपको उन्हीं को ऑन करना है। हालांकि अगर आपको सभी ऐप्स के लिए नोटिफिकेशन को ऑन करना है तो आपको अदर को ऑन करना है, लेकिन मैं अदर को ऑन नहीं करूंगा क्योंकि आपकी वॉच में जितनी नोटिफिकेशन आएगी उतनी ज़्यादा Battery ड्रेन होगी, इसीलिए जो काम के आपको उन्हीं को ऑन करना है। बैक जाइए, वाइल यूजिंग दी ऐप पे टैप कीजिए, I know कीजिए। अगर अपडेट अवेलेबल होगा तो यहाँ पे शो करेगा, आपको टैप करके करना है अपडेट। अगर आप चाहते हो जो ऐप है बैकग्राउंड में ठीक से वर्क करे और आपकी वॉच बार बार इस फोन के साथ डिस्कनेक्ट ना हो तो आपको करनी है दो चीजें। आपको इसे ओपन करना है रिसेंट ऐप में और यहाँ पे करना है लॉक दिस ऐप, या आपके फोन में होगा लॉक का आइकन या लिखा होगा कीप ओपन, आपको इस पर टैप करना है। लॉक का आइकन यहाँ पे शो करेगा। इसके अलावा आपको जाना है ऐप इन्फो में, Battery में, और यहाँ पे आपको सेट करना है पहले पे अनरेस्ट्रिक्टेड, इस पे टैप कीजिए, डन पे टैप कीजिए अगर अपडेट हो जाता है तो। तो ये है आपका एक्टिविटी पेज। तो आप जो भी एक्टिविटी करोगे, आप जो भी स्टेप्स चलोगे, आप जो भी अपना heart rate, S P O two, stress measure करोगे, आपको यहाँ पे शो किया जाएगा। अब बात करते हैं डिवाइस की। तो डिवाइस के ऑप्शन में आपको पता होगा ये जो वॉच है आप दो लैंग्वेज में यूज कर सकते हो, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। आपको यहाँ पे टैप करना है और जो डिवाइस लैंग्वेज है उसे कीजिए हिंदी पे सिलेक्ट। आप देखोगे हिंदी यहाँ पे सिलेक्ट हो चुकी है आपकी स्मार्ट वॉच में। अगर आपको इंग्लिश चाहिए तो इंग्लिश रखिए या फिर फॉलो द सिस्टम रखिए। यहाँ से आप अपनी वॉच को रिस्टार्ट कर सकते हो, रिसेट भी कर सकते हो और चाहो तो इसे अनपेयर भी कर सकते हो। अनपेयर करना मतलब कि जो डेटा होगा आपका डिलीट हो ही जाएगा, लेकिन फिर आपको इसे दोबारा यूज करने के लिए फिर से पेयर करना पड़ेगा पहले की तरह। वॉच फेस के बारे में बात करेंगे। वॉच फेस को आपको कैसे चेंज करना है तो आपको मोर पे टैप करना है। तो यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन सेक्शंस, ऑनलाइन, लोकल और कलेक्ट। ऑनलाइन में मतलब कि आप यहाँ से किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे आपको मिलेंगे 200 प्लस वॉच फेसेस। आपको जिस वॉच फेस को डाउनलोड करना है आपको उसके नीचे जो इंस्टॉल लिखा हुआ है आपको उस पर टैप करना है। जैसे कि मान लेते हैं मुझे डाउनलोड करना है ये वाला वॉच फेस, तो मैं इस पर टैप करूंगा इंस्टॉल पे। इंस्टॉल टू वॉच पे टैप कीजिए तो वॉच फेस जो है अप्लाई हो चुका है, आप देख सकते हो। अगर आप किसी भी वॉच फेस को ओपन करके स्टार के आइकन पे अगर आप टैप करोगे तो ऐड हो जाएगा फेवरेट में और आपको शो करेगा कलेक्ट्स में यहाँ पे। इसके अलावा अगर आपको कोई भी फोटो सेट करनी है अपनी वॉच फेस पे तो आप अपनी कोई भी फोटो सेट कर सकते हो। आपको लोकल पे टैप करना है, प्लस के साइन पे टैप करना है तो आपको फोटो के आइकन पे टैप करना है, एल्बम पे टैप कीजिए। जिस किसी फोटो को आपको सेट करना है आपको उस फोटो पे टैप करना है। जैसे मान लेते हैं मुझे सेट करनी है ये फोटो, तो मैं इस पे टैप करूंगा। आप क्रॉप कर सकते हो अपने हिसाब से।
और फिर आपको करना है टिक पे टैप। अब आपको वॉच फेस में कौन कौन से एलिमेंट को शो करना है तो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। जैसे कि वेदर अगर आपको शो करना है तो टैप कीजिए, वेदर कौन से फॉर्मेट में शो करना है तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो इस तरीके से। इसके अलावा अगर टाइम शो करना है तो कौन से फॉर्मेट में करना है, एनालॉग या फिर डिजिटल, तो आप यहाँ पे इस तरीके से सेट कर सकते हो टाइम को भी। इस तरीके से आप किसी भी एलिमेंट को ऐड या रिमूव कर सकते हो। इसके अलावा डेट को भी आप ऐड कर सकते हो, कौन से फॉर्मेट में डेट को ऐड करना है तो आप टैप करके इस तरीके से ऐड कीजिए। इसके अलावा एक्टिविटी जिसमें steps, calorie, distance, active time आपको जो शो करना है बस आपको उस पर टैप करना है इस तरीके से। और फिर यहाँ पे है हार्ट रेट, अगर आपको शो करना है तो किसी भी एलिमेंट को रिमूव करने के लिए आपको क्रॉस के साइन पे टैप करना है, टैप करके तब वो जो एलिमेंट होगा रिमूव हो जाएगा। और इसे सेव करने के लिए कीजिए यूज पे टैप, इंस्टॉल टू वॉच। तो इस तरीके से आप वॉच फेस को सेट कर सकते हो अपनी किसी भी फोटो के साथ। तो आप इस तरीके से अपने कई सारे कस्टम वॉच फेस को क्रिएट करके सेव कर सकते हो। हालांकि जो पांच वॉच फेस से पहले ये डिफॉल्ट है, इन्हें आप चेंज नहीं कर सकते। तो जो भी आप डाउनलोड करोगे या क्रिएट करोगे तो जो लास्ट वाला होता है छठा वॉच फेस वही चेंज होता है। जो पहले पांच वॉच फेस है उन्हें आप चेंज नहीं कर सकते। तो इस तरीके से मतलब कि आप एक साथ यहाँ पे छह वॉच फेस को प्लेस कर सकते हो अपनी वॉच में। और यहाँ से अगर आपको चेंज करना हुआ तो आपको लॉन्ग टैप करना है वॉच फेस पे और फिर आपको ऐसे स्वाइप करना है इनके बीच में स्विच करने के लिए। जिसे सेट करना है उस पर टैप कीजिए। यहाँ पे आपको मिलते हैं चार टाइप के रिमाइंडर। पहला जो है रिमाइंडर, मतलब कि आप यहाँ पे अपने कोई भी जो इवेंट रिमाइंडर है उसे ऐड कर सकते हो, मैक्सिमम दस रिमाइंडर। तो प्लस के साइन पे टैप कीजिए। यहाँ पे आपको जो रिमाइंडर है उसकी कैटेगरी सेट करनी है, या फिर आप अपने हिसाब से कस्टम पे टैप करके कोई भी जो टाइटल है उसे ऐड कर सकते हो, जैसे कि स्मार्टफोन बाय। यहाँ पे टाइम सेट करना है आपको, इसके बाद डे सेट करना है और हर दिन को इस टाइम के लिए आपको मिलेगा ऐसा रिमाइंडर। सेव पे टैप कीजिए। जब भी आपको रिमाइंडर आएगा आपकी वॉच में मिलेगा साउंड या फिर वाइब्रेशन के साथ। फिर यहाँ पे है ड्रिंकिंग वाटर रिमाइंडर, तो आपको ऑन करना है, टाइम सेट करना है। जो टाइम आपने सेट किया है उस टाइम के दौरान आपको पानी पीने के लिए रिमाइंडर आएगा। और मैंने सेट किया है 120 मिनट, मतलब कि हर दो घंटे के बाद आपको डे भी चूज करना है। सेव पे टैप कीजिए। हैंड वॉश रिमाइंडर को भी सेट कर सकते हो, आपको टैप करना है, मतलब कि हाथ धोने का रिमाइंडर आपको इसे ऑन करना है। टाइम सेट कीजिए, डे सेट कीजिए, फिर आपको करना है सेव पे टैप। और ये है सेडेंटरी अलर्ट, मतलब कि अगर आप एक ही प्लेस पे लंबे समय के लिए बैठे हुए हो, आपने कोई भी एक्टिविटी या मूवमेंट नहीं किया, तो उसके लिए आपको आता है एक अलर्ट, तो आपको इसे ऑन करना है। टाइम आप यहाँ पे सेट कीजिए 60 मिनट।
ओके कीजिए। Start time end time set करना है और यहाँ पे डे को सेट करना है। तो अगर आप एक घंटे के दौरान कोई भी एक्टिविटी या मूवमेंट नहीं करोगे तो आपको हर घंटे आएगा आपकी वॉच में ये अलर्ट। अब बात करते हैं कॉलिंग के फीचर की। तो आपको टेलीफोन पे टैप करना है, ये होना चाहिए ऑन। अगर ये ऑन नहीं है तो आपको जाना है आपके फोन के ब्लूटूथ सेटिंग्स में, बी पे लॉन्ग टैप कीजिए और यहाँ पे जो वॉइस ग्लेज है होना चाहिए कनेक्टेड, अगर नहीं है तो नीचे होगा, उस पर टैप कीजिए और हो जाएगा वो कनेक्टेड। इसके बाद Contacts, तो आप यहाँ पे अपने कोई भी 80 कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर सकते हो अपनी वॉच में। तो आपको प्लस के साइन पे टैप करना है। जिस किसी कॉन्टैक्ट को आपको ऐड करना है उसके सामने बॉक्स होगा, उसमें आपको टिक करना है। तो मैंने कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर लिया है, फिर आपको करना है टिक पे टैप। तो ये रहे वो कॉन्टैक्ट्स जो मैं सेव करूंगा अपनी वॉच में। हालांकि अगर आपको ऐड करना हुआ तो आप प्लस के साइन पे टैप करके फिर से ऐड कर सकते हो। अगर आपको इनमें से किसी को रिमूव करना हुआ या इसे ऊपर नीचे करना हुआ तो एडिट पे टैप कीजिए। आप यहाँ पे थ्री बार पे लॉन्ग टैप करके इस तरीके से ड्रैग करोगे तो इसे ऊपर नीचे भी कर सकते हो। निकालना हुआ तो माइनस के साइन पे टैप करके आप उसे निकाल भी सकते हो। फिर सेव करने के लिए टिक पे टैप कीजिए और कीजिए सिंक टू वॉच। तो सारे कॉन्टैक्ट्स आपकी वॉच में सेव हो चुके हैं। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो कॉल जब आता है तब वॉच जो है वाइब्रेट होती है और रिंग भी बजती है। जो फोन में बज रही है वही रिंग बज रही है। और आप हालांकि यहाँ पे देख सकते हो कॉन्टैक्ट का नाम और नंबर शो कर रहा है। और यहाँ पे है चार बटन्स। पहली जो बटन है वो है क्विक रिप्लाई सेंड करने की, तो आप किसी भी रिप्लाई को सेंड कर सकते हो। कॉल आपका कट हो जाएगा और सामने वाले को मिल जाएगा वो मैसेज। बाद में है कॉल को कट करने का ऑप्शन, इस कॉल को एक्सेप्ट करने का ऑप्शन, और ये है इस रिंगिंग को म्यूट करने का ऑप्शन। जो रिंगिंग है इसमें बज रही है वो अब म्यूट हो चुकी है। हालांकि फोन में रिंग बज रही है लेकिन हमने यहाँ से इसे म्यूट कर दिया है। इसे आप अनम्यूट म्यूट कर सकते हो जब चाहे तब। और मान लेते हैं आपने इसे एक्सेप्ट कर लिया इस कॉल को, तो यहाँ पे भी आपको मिलेंगे चार बटन्स। तो वॉल्यूम आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो इस तरीके से। इसके अलावा जो कॉल है आप इसे स्विच कर सकते हो। अब जो कॉल है यहाँ पे आ रहा है वॉच में, आप इसे फोन पे कर सकते हो यहाँ पे टैप करके। जो कॉल है अब फोन पे आ चुका है। आपको वापस आना है वॉच पे तो टैप कीजिए। स्विच करने का ऑप्शन काफी अच्छा है। यहाँ पे कीबोर्ड भी दिया गया है तो आप कीपैड पे कोई भी नंबर डायल कर सकते हो कॉलिंग के दौरान। और यहाँ पे म्यूट करने का ऑप्शन है, माइक को आप म्यूट कर सकते हो इस तरीके से, मतलब आपकी जो आवाज़ है सामने वाले को नहीं जाएगी। और ये है कॉल को कट करने का ऑप्शन। अगर आपको अपनी वॉच में कॉलिंग के फीचर को ऑफ करना हुआ तो आप वन टैप में उसे ऑन ऑफ कर सकते हो। तो आपको जाना है सेटिंग्स में और ये जो ऑप्शन है बीटी स्विच, आपको उस पर टैप करना है। अब ये ऑन है तो इसे ऑफ कीजिए। अब अगर कोई भी कॉल आएगा तो आपकी वॉच में शो नहीं करेगा। आप देखोगे इस तरीके से।
इसके अलावा जब आप बीटी स्विच को ऑफ करते हो तो आप जो ए आई वॉइस है उससे भी यूज नहीं कर पाओगे। तो अगर आपको कॉलिंग का यूज करना है तो आपको बीटी स्विच को ऑन रखना है। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी एसएमएस आता है तो किस तरीके से शो करेगा। तो एसएमएस आ चुका है, आप देखोगे तो डिस्प्ले ऑन हुआ है, वॉच वाइब्रेट हुई है और साउंड भी प्ले हुआ है। कॉन्टैक्ट का नाम, डेट, हिंदी फॉन्ट सपोर्ट करते हैं, हालांकि इमोजी सपोर्ट नहीं करते। और यहाँ पे आप मैक्सिमम बारह लाइंस को रीड कर सकते हो। आपके फोन में जो बारह लाइंस होती है वो यहाँ पे शो करेंगी और आप चाहो तो यहाँ से उसे डिलीट भी कर सकते हो वन टैप में। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप मैसेज आता है तो किस तरीके से आपको शो करेगा आपकी वॉच में। तो व्हाट्सएप मैसेज आ चुका है और इस तरीके से आइकन, कॉन्टैक्ट का नाम, टाइम और यहाँ पे मैसेज आपको शो करेगा। सेम तरीके से डिस्प्ले ऑन होता है, वाइब्रेट होती है वॉच और साउंड प्ले होता है। और अगर आपने अपने मैसेज को रीड करना मिस कर दिया तो आपको फिर स्वाइप करना है ऐसे, और ये रहा मैसेज का ऑप्शन, आपको इस पर टैप करना है। ये रहे आपके सारे नोटिफिकेशन। तो आप यहाँ पे मैक्सिमम पिछले आठ मैसेज को रीड कर सकते हो। जिसे आपको रीड करना है आपको उस पर टैप करना है इस तरीके से रीड करने के लिए। इसके अलावा अगर आपको सभी को एक साथ क्लियर करना है तो नीचे मिलेगा आपको ऑप्शन क्लियर ऑल का, सभी मैसेज को एक साथ क्लियर करने के लिए। कैमरा पे टैप करोगे तो आपको करना है ओके। आपकी वॉच में ओपन होगा शटर बटन, आपको करना है वाइल यूजिंग दी ऐप और कीजिए स्टार्ट पे टैप, तो आपके फोन में फोटो कैप्चर हो जाएगी इस तरीके से। इसके अलावा आप टाइमर भी सेट कर सकते हो। तो मान लेते हैं आपको तीन सेकंड का टाइमर सेट करना, तो तीन सेकंड का टाइमर सेट कीजिए, ओके कीजिए। तो अब मैं करूंगा तो तीन सेकंड का टाइमर होगा, उसके बाद फोटो कैप्चर होगी। वर्ल्ड क्लॉक का भी फीचर मिलता है, मतलब कि दुनिया के अलग अलग सिटी के टाइम को आप चेक कर सकते हो। तो आपको इस पर टैप करना है, प्लस के साइन पे टैप कीजिए, किसी भी सिटी का नाम सर्च कीजिए, जैसे कि शिकागो। इसके अलावा प्लस के साइन पे टैप करके आप इस तरीके से किसी भी सिटी को सर्च करके या डायरेक्टली टैप करके ऐड कर सकते हो। इस तरीके से आप एक साथ टेन सिटीज को ऐड कर सकते हो इस लिस्ट में। फिर आपको करना है बैक। Find My Watch का भी शानदार फीचर दिया गया है, तो आप इसके जरिए अपनी वॉच को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपनी वॉच को कहीं पर रख दिया है या मिसप्लेस हो गई है, तो आपको इस पर टैप करना है, स्टार्ट पे टैप कीजिए। तीन चीजें होंगी, डिस्प्ले ऑन हो जाएगा, आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट, इसके अलावा इस तरीके से बेल भी बजेगी। तो आप काफी इजीली अपनी वॉच को ढूंढ पाओगे। स्टॉप कीजिए स्टॉप करने के लिए। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। इस वॉच में आप पासवर्ड भी सेट कर सकते हो ऐप के जरिए। ये रहा पासकोड लॉक, आपको इस पर टैप करना है। सेट पासकोड पर टैप कीजिए, जो सेट करना है आपको उसे एंटर कीजिए।
तो अब आप देखोगे यहाँ पे जब भी आप ट्राई करोगे यूज़ करने के लिए आपको अपना पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा, तभी आप जो वॉच है उसे यूज़ कर पाओगे इस तरीके से। और ये रहा लॉक का फीचर, अगर आपको लॉक करना है तो टैप कीजिए, आपकी वॉच लॉक हो जाएगी। अगर आपको पासकोड यूज नहीं करना है तो यहाँ पे टैप करके करना है क्लियर पासकोड। इस वॉच में क्विक रिप्लाई का भी फीचर है, मतलब कि अगर कोई भी कॉल आता है तो आप उसके लिए क्विक रिप्लाई सेंड कर सकते हो। तो आपको इस पे टैप करना है। तो यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन रिप्लाई। अगर आपको इन्हें चेंज करना हुआ अपने हिसाब से तो आप टैप कीजिए, यहाँ पे आप अपने हिसाब से कोई भी रिप्लाई ऐड कर सकते हो इस तरीके से टाइप करके, और फिर कीजिए सेव पे टैप। बाद में है हार्ट रेट, स्ट्रेस और एस पी टू का मेजरमेंट, ऑटो मेजरमेंट, मतलब कि अगर आपको इन तीनों को ऑटोमेटिक पे सेट करना हुआ तो आपको इन्हें ऑन या ऑफ करना है यहाँ से। हालांकि सभी को मैंने ऑफ रखा हुआ है और आपको भी ऑफ ही रखना है ताकि आपकी वॉच में ज़्यादा Battery यूज ना हो। अगर आप सभी को ऑन रखोगे तो Battery ज़्यादा यूज होगी। हालांकि आप एच आर को ऑटोमेटिक पे सेट कर सकते हो अगर सेट करना चाहो तो, क्योंकि यहाँ पे टाइमर भी दिया गया है। तो मैं चाहता हूँ कि ये हर घंटे ऑटोमेटिक मेजर हो मेरा हार्ट रेट, तो मैं यहाँ पे टाइम सेट करूंगा इस तरीके से। बाकी जो फीचर्स है ये आपको वॉच में मिल जाएंगे, तो हम वॉच में देख लेंगे। अब बात करते हैं मी के ऑप्शन की। तो यहाँ पे थ्री बार पे अगर आप टैप करोगे तो आप यहाँ पे अपनी पर्सनल इन्फो चेंज कर सकते हो, photo, name, gender, birthday, height और वेट। आप अपने डेली गोल भी सेट कर सकते हो, तो आपको रोजाना कितने स्टेप चलने हैं, active time, distance, calorie, sleep goal आप यहाँ से चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। इसके बाद अगर आपको इस ऐप का डेटा गूगल फिट से सिंक करना हुआ तो उसके लिए भी आपको मिलेगा ऑप्शन। ये रहा थर्ड पार्टी प्रोग्राम और ये रहा गूगल फिट। तो आपको करना है अनबाउंड पे टैप। इसके बाद आपको परमिशन अलाउ करनी है। इसके बाद आपका जो डेटा होगा इस ऐप का डेटा गूगल फिट में भी शो करेगा। आप जो भी वर्कआउट करोगे अपनी वॉच में उसका डेटा आपको देखना हुआ तो वर्कआउट के पेज पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे डेट के हिसाब से आप यहाँ से डेट भी चेंज कर सकते हो। टैप करोगे, ओके करोगे तो उस दिन का डेटा आपको शो करेगा इस तरीके से। तो हमने ऐप के जरिए वॉच को सेटअप कर लिया है। अब देखेंगे वॉच को आपको कैसे यूज करना है। इस वॉच में आपको मिलती है एक बटन जिसके है चार फंक्शंस। तो अगर मान लेते हैं आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ है, अगर आपको डिस्प्ले को ऑन करना हुआ तो आपको इस बटन पे प्रेस करना है डिस्प्ले को ऑन करने के लिए इस तरीके से। होम पेज पे होते हुए अगर आप बटन पे प्रेस करोगे तो आप मेन मेनू को एक्सेस कर पाओगे इस तरीके से। यह है मेन मेनू। और अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां से अगर आपको बैक जाना हुआ स्टेप बाय स्टेप तो आपको इस पे प्रेस करना है स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। और अगर आप इस पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको मिलेगा इस वॉच को स्विच ऑफ करने का ऑप्शन। तो अगर करना है स्विच ऑफ तो टिक पे टैप कीजिए, नहीं करना है तो क्रॉस पे टैप कीजिए। बैक जाने का और एक तरीका है, तो आप अगर किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां से अगर आपको जाना हुआ बैक स्टेप बाय स्टेप तो आपको इस तरीके से करना है स्वाइप।
होम पेज पे अगर आप स्वाइप डाउन करोगे तो आपको मिलता है Control Centre. होम पेज पे अगर आप स्वाइप अप करोगे तो आपको मिलेंगे आपके मैसेज। होम पेज पे अगर आप स्वाइप राइट करोगे तो आपको मिलेगा Quick Menu. तो यहाँ पे डेट और टाइम है। इसके अलावा चार मेनू आप यहाँ पे अपने हिसाब से कोई भी सेट कर सकते हो। तो जिस पे आप टैप करोगे वो मेनू ओपन हो जाएगा इस तरीके से। इसके अलावा ये है मैसेज के लिए और जो आखिरी वाला है वो है मेन मेनू के लिए। तो इन चार Quick Menu को चेंज करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में और ये रहा Quick Menu, इस पर टैप कीजिए। आपको जिस मेनू को चेंज करना है आपको इस पर टैप करना है। मान लेते मुझे ऐड करना है गेम वाला, तो मैं गेम पे टैप करूंगा। अब गेम का यहाँ पे आ चुका है, ओके करूंगा। तो अब आप देखोगे Quick Menu में मुझे गेम शो करेगा यहाँ पे चौथे नंबर पे। होम पेज पे अगर आप स्वाइप लेफ्ट करोगे तो आपको मिलेंगे शॉर्टकट्स, ये है एक्टिविटी के लिए। इसके अलावा आपका heart rate, sleep data, S P O two, music player. तो म्यूजिक को प्ले करने के लिए आपको प्ले पे टैप करना है। वॉल्यूम को एडजस्ट यहां से कर सकते हो आप, volume up, volume down, previous, next. ये जो म्यूजिक है प्ले हो रहा है वॉच में, अगर आप चाहते हो म्यूजिक प्ले हो फोन में तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको जाना है सेटिंग्स में और यहाँ पे जो ऑप्शन है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पे टैप कीजिए और मीडिया साउंड आपको इसे करना है ऑफ। इसके बाद आप देखोगे जो म्यूजिक होगा आपके फोन में प्ले होगा, वॉच में प्ले नहीं होगा, फोन में प्ले हो रहा है। अगर आपको वॉच में ही करना है प्ले तो फिर आपको जाना है सेटिंग्स में, साउंड एंड वाइब्रेशन में और इसे कीजिए मीडिया साउंड को ऑन। म्यूजिक प्ले हो रहा है वॉच में। इसके बाद है प्लस का साइन, तो आप यहाँ पे दो में से एक ऐड कर सकते हो। जैसे मान लेते हैं मुझे ऐड करना है वेदर के लिए, तो मैं टैप करूंगा, वेदर का यहाँ पे जो शॉर्टकट है ऐड हो जाएगा। तो आज का और अगले तीन दिन का वेदर आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, मैक्सिमम मिनिमम कितना रहेगा। लॉन्ग टैप करोगे तो आप किसी भी शॉर्टकट को रिमूव कर सकते हो माइनस के साइन पे टैप करके, या किसी को भी ऊपर नीचे कर सकते हो एरो पे टैप करके, इस तरीके से। तो म्यूजिक जो है अब ऊपर आ चुका है, आप देख सकते हो इस तरीके से। बात करते हैं Control Centre की, तो यहाँ पे Battery लेवल और अभी फिलहाल कितना वेदर है। ब्राइटनेस पे टैप करके आप ब्राइटनेस को चेंज कर सकते हो अलग अलग लेवल पे, one two three four five.
टॉर्च का यूज कर सकते हो उस पर टैप करके, टैप करिए ऑफ करने के लिए, ऑन करने के लिए। आगे है DND, तो आप दो तरीके से इसे यूज कर सकते हो, ऑल डे हमेशा के लिए, या फिर होगा टाइम इंटरवल, मतलब टाइम के हिसाब से। तो आपको टाइम सेट करना है, स्टार्ट टाइम और एंड टाइम। जो टाइम आपने सेट किया है उस टाइम के दौरान DND काम करेगा। अब DND काम करेगा मतलब कि आपकी वॉच में कोई भी कॉल या मैसेज नहीं आएगा, कोई भी साउंड प्ले नहीं होगा। इसके बाद है एओडी, मतलब कि Always On Display, तो आप यहाँ से ऑन कर सकते हो इसे। आपको मिलेंगे दो स्टाइल, एक है एनालॉग और एक है डिजिटल। तो एनालॉग में अगर आप देखोगे तो आपको इस तरीके से शो किया जाएगा एओडी। तो यहाँ पे दो कांटे शो करेंगे और आज की डेट। और अगर आप सेट करोगे दूसरे ऑप्शन पे तो इस तरीके से एओडी शो करेगा आपकी वॉच में, टाइम, डेट और डे। तो एओडी को आप यहाँ से ऑन या ऑफ कर सकते हो टॉगल के जरिए। इसके बाद है लॉक का फीचर, आपको इस पर टैप करके अपनी वॉच को लॉक करना है या आप फिर पासवर्ड एंटर करके अनलॉक कर सकते हो अपनी वॉच को। इसके बाद है सेटिंग्स, तो इसमें सबसे पहले है Raise To Wake. तो Raise To Wake का मतलब क्या होता है, आपने अगर इसे ऑन रखा हुआ है तो अगर मेरी वॉच में डिस्प्ले ऑफ हो जाती है तो अगर मैं इसे ऊपर उठाऊंगा इस तरीके से डिस्प्ले इसका ऑन हो जाएगा। इसे कहते हैं Raise To Wake फीचर। फिर Raise To Wake के नीचे आपको मिलेगा स्क्रीन टाइम आउट का ऑप्शन, मतलब कि स्क्रीन को कितने सेकंड के लिए ऑन रखना है। एक बार अगर डिस्प्ले ऑन होता है तो कितने सेकंड के लिए ऑन रहेगा, तो ये है उसका टाइम। तो आप देखोगे अगर मैंने इसे ऑन किया तो अब ये दस सेकंड के लिए ऑन रहेगा। हालांकि आप इसे मैक्सिमम सिक्सटी सेकंड तक भी रख सकते हो, मतलब कि एक मिनट के लिए। हालांकि आप जितना ज़्यादा टाइम रखोगे उतनी ज़्यादा Battery यूज होगी, तो आपको पंद्रह सेकंड रखना है। फिर यह है मेनू स्टाइल, तो यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन स्टाइल। जो पहली स्टाइल है वो ये है, इसे कहते हैं स्टाइल वन वर्टिकल लिस्ट। जो स्टाइल दूसरी है वो है थ्री बाई थ्री इस तरीके से, और जो तीसरी है स्टाइल वो है इस तरीके से। आगे है साउंड एंड वाइब्रेशन, तो ये काफी जरूरी सेटिंग्स है। अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो जो रिंग बजेगी कितने लेवल पे बजनी चाहिए, तो आप जो वॉल्यूम है यहाँ से सेट कर सकते हो इस तरीके से। कॉल जब आता है तब आपको रिंग चाहिए, चाहिए तो ऑन रखिए, नहीं चाहिए तो ऑफ करिए। मीडिया साउंड के बारे में देख लिया है। वाइब्रेशन अगर आपको चाहिए तो ऑन रखिए, वाइब्रेशन नहीं चाहिए तो ऑफ रखिए। इसके अलावा रिंगटोन आपको कौन सी चाहिए वॉच में, जो वॉच में बजती है नॉर्मली वही चाहिए या जो आपके फोन में बजती है रिंगटोन वो चाहिए। तो लोकल मतलब होता है जो वॉच में पहले से रिंगटोन है वो बजेगी। टैप करोगे तो फोन मतलब जो फोन में आपने सेट की है वो रिंगटोन बजेगी, तो फोन या फिर लोकल। क्यूआर कोड दिया गया है इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए, जो हमने पहले ही डाउनलोड कर लिया है। बात करते हैं मेन मेनू की, तो ये है मेन मेनू और सबसे पहला ऑप्शन है वर्कआउट का, आपको इस पर टैप करना है। यहाँ पे है पहले से आठ वर्कआउट मोड, अगर आपको ऐड करना हुआ तो ऐड स्पोर्ट पे टैप कीजिए अलग अलग कैटेगरी मिलेंगी, आपको किसी भी कैटेगरी को ओपन करना है। आपको ऐड करना है क्रिकेट तो टैप कीजिए क्रिकेट पे इस तरीके से। फिर से अगर आपको ऐड करना है टेनिस को तो टैप कीजिए। अब आपको ऐड करना है टेनिस तो टेनिस पे टैप कीजिए। इस तरीके से आप जो स्पोर्ट्स है उन्हें ऐड कर सकते हो। मैक्सिमम यहाँ पे टेन वर्कआउट मोड को आप ऐड कर सकते हो। अगर आपको किसी को भी यहाँ से रिमूव करना हुआ तो गियर के आइकन पे टैप करके आपको करना है रिमूव। रिमूव करने के लिए अगर आपको किसी को भी स्टार्ट करना हुआ तो आपको टैप करना है। तो इस तरीके से वर्कआउट आपका स्टार्ट होगा। स्टॉप करने के लिए प्रेस कीजिए इस पे और जो भी आप वर्कआउट करोगे आपको मिलेगा हिस्ट्री में ऊपर में। लेकिन आपको मिनिमम एक मिनट के लिए वर्कआउट करना है अगर सेव करना चाहते हो तो। अब देख लेते हैं कॉलिंग के फीचर को। तो आपको फोन पे टैप करना है। यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन ऑप्शन। एक है कीपैड, मतलब कि यहाँ पे आप किसी भी नंबर को डायल कर सकते हो, जैसे कि वन टू वन कॉल कीजिए। इसके अलावा यहाँ पे सिंबल भी ऐड कर सकते हो, स्टार, हैश और प्लस। आपको नंबर पे लॉन्ग टैप करना है उस साइन को ऐड करने के लिए इस तरीके से। बाद में कॉन्टैक्ट्स, जो भी आपने कॉन्टैक्ट्स ऐड किए हैं मैक्सिमम आप 80 कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर सकते हो। तो आपके जो कॉन्टैक्ट्स होंगे यहाँ पे शो करेंगे इस तरीके से। अगर आपको किसी को भी कॉल करना हुआ तो आपको बस उस पर टैप करना है कॉल करने के लिए इस तरीके से। और रिसेंट में आपके शो करेंगे पिछले आपके 20 कॉल्स, आपकी कॉल हिस्ट्री यहाँ पे शो की जाएगी। तो आप यहाँ से भी कॉल कर सकते हो। अगर कॉल करना चाहो तो टैप करना है उस पर, और आप चाहो तो सभी को एक साथ यहाँ से क्लियर कर सकते हो, क्लियर ऑल पे टैप करके। ब्रेथ, स्ट्रेस, ए आई वॉइस मतलब कि गूगल असिस्टेंट या आप सीरी यूज कर सकते हो अपनी वॉच में। तो आपको टैप करना है। How is the weather today.
Sunday, it'll be sunny, with a high of 29 and a low of 16.
अगर आपका फोन लॉक होता है, tell me live cricket score,
Between India and Bangladesh has ended for the day.
तो ये काम करता है Lock screen पे भी।
India is batting and has scored.
इस वॉच में आपको मिलते हैं दो गेम्स, फ्लैपी बर्ड और टू जीरो फोर एट। इसके अलावा इमोशन मतलब कि आपका मूड कैसा है, तो ये है मूड डिटेक्टर। पीसफुल है, एंग्री है या काम जो भी होगा आपको शो करेगा। आगे है कैमरा। हालांकि आपके फोन में कैमरा ओपन होगा नहीं, तो उसके लिए आपको उस ऐप को ओपन करना पड़ेगा, how fit को, उसके बाद कैमरा ओपन होगा। तो अगर आप कैमरा फीचर को ऑन करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको इस ऐप को ओपन रखना है, उसके बाद कैमरा पे टैप कीजिए, तब भी कैमरा ओपन होगा। फिर आप स्टार्ट पे टैप करके फोटो कैप्चर कर सकते हो तीन सेकंड के टाइमर के बाद, आपने अगर टाइमर को सेट किया होगा तो।
अलार्म जो है आप यहाँ पे एक साथ दस अलार्म को ऐड कर सकते हो। तो ऐड पे टैप कीजिए, टाइम सेट कीजिए। एम पी एम के लिए आपको बारह के बाद जाना है। अब ये ए एम है मतलब कि पी एम हो जाएगा। अब आपको ए एम करना है तो पीछे आइए, इस तरीके से आप ए एम पी एम कर सकते हो। टाइम को सेट कीजिए, टिक पे टैप कीजिए। कौन से दिन के लिए आपको इस अलार्म को सेट करना है तो दिन को भी चूज कीजिए, फिर कीजिए टिक पे टैप। इस तरीके से आप दस अलार्म को ऐड कर सकते हो। और अच्छी बात यह है कि जब अलार्म इसमें बजेगा तो वाइब्रेशन भी होगा और साउंड भी बजेगा। हालांकि आप साउंड को ऑफ भी कर सकते हो। अगर आपको इसे डिलीट करना हुआ तो टैप कीजिए और ये रहा डिलीट का ऑप्शन। आगे है फाइंड फोन। तो मान लेते हैं आप अपना फोन कहीं पे रख देते हो, आपको पता नहीं है, तो आप अपने फोन को ढूंढ सकते हो इस फीचर के जरिए। तो आपका फोन अगर साइलेंट पे भी होता है फिर भी आपके फोन में रिंग बजेगी। जैसे मैं इस पर टैप करूंगा आप देखोगे स्टार्ट, स्टॉप कीजिए। इस तरीके से आप अपने फोन को ढूंढ सकते हो। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। मोर में यहाँ पे मिलेंगे आपको टॉर्च, कैलकुलेटर, परसेंट भी यहाँ पे आप फाइंड कर सकते हो। इसके अलावा वर्ल्ड क्लॉक जो भी आपने सिटी को ऐड किया है उसका टाइम यहाँ पे शो करेगा। टाइमर है, स्टॉप वॉच है और यहाँ से आप जो वॉच फेस है उसे चेंज कर सकते हो इस तरीके से। तो ये था ambrane wise glaze का कंप्लीट Setup Guide. अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।